एक समय की बात है, एक गाँव में एक युवक रहता था जिसका नाम विक्रम था। विक्रम बहुत ही साहसिक और अजेय था। एक दिन वह गाँव के पास घने जंगल में एक पुराने अभिशापित मंदिर की तलाश में निकला। लोग कहते थे कि उस मंदिर में एक प्रेत बसा हुआ है और जो भी उसकी आवाज सुनता है, उसे वहीं रात में आकर मार देता है। विक्रम इसके बावजूद अपने प्रवास को जारी रखते हुए उस मंदिर की खोज में अग्रसर हुआ। रात के अंधकार में वह अकेला मंदिर की ओर बढ़ रहा था। मंदिर के द्वार पर पहुँचते ही विक्रम को एक अंधकार छाती में महसूस होने लगा। धीरे धीरे उसके पास एक बड़ा साय का आकार दिखने लगा। विक्रम विह्वल हो गया, लेकिन उसने अपने साहस को टिकाऊ रखकर वहाँ से निकलने का फैसला किया। वह पूरे साहस के साथ वापस लौटने की कोशिश कर रहा था, जब एक अतिवेगशील आवाज उसके पीछे से आई, रुक जाओ, विक्रम! विक्रम ध्यान से मुड़ गया और उसने देखा कि मंदिर के पुराने पुजारी उसे बुला रहे हैं। वे कहते हैं कि यह प्रेत की मंदिर की कहानी एक डरावनी अफवाह है और इसे विश्वास न करें।